Hello friend, welcome to my channel Namita kitchen corner. मैं नमिता और आज मैं आप लोग के साथ स्वीट oats की recipe share करने जा रही हूँ। ये बहुत हेल्दी होता है और बहुत ही आसानी से कम समय में दो तीन मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। सुबह के breakfast के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। एक बर्तन में हम 400 सौ दूध डाल देंगे और दूध को हम गर्म होने देंगे। तो ये हमने इसमें 400 सौ दूध डाल दिया है और साथ में ही हम इसमें डेट्स डाल देंगे, यानी कि खजूर। ये पाँच छः डेट्स को हमने काट कर अंदर के बीज को निकाल लिया है, इसी में हम डाल देंगे। इसको हम पहले डालेंगे तो ये अच्छे से गल जाएगा। तो हम अभी डालकर इसे पकाते हैं, दूध को बॉईल होने देते हैं। तो ये देखिए दूध जो है अच्छे से उबलने लगी है और जो हमने डेट्स डाला था वो भी अच्छे से सॉफ्ट होने लगे हैं। और अब हम इसमें oats डालेंगे। तो ये देखिए छोटी कटोरी से हमने oats लिया है, इसे हम डाल देते हैं और इसे चलाते हुए दो तीन मिनट तक पकाएंगे। और इसे पकाते वक्त हम गैस के फ्लेम को लो रखेंगे। लो फ्लेम पर ये अच्छे से दो तीन मिनट में कुक हो जाता है। इसी तरीके से हम इसे चलाते हुए पकाएंगे, नहीं तो ये नीचे से चिपकने लगती है। तो अभी आप देख सकते हैं oats गाढ़ी हो गई है, ये अच्छे से कुक हो गई है। अगर आपको पतली oats खानी है तो आप दूध की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। और अब हम इसमें ये dryfruits ऐड कर देंगे। थोड़े से कटे हुए dryfruits हैं, आप अपने पसंद की किसी भी dryfruits को ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार। चीनी की जगह आप चाहें तो जैजरी या फिर हनी डाल सकते हैं। तो अभी हमने यहाँ पे थोड़ी सी चीनी डाल दी है। वैसे हमने डेट्स डाला था, उससे भी इसमें हल्का सा मिठास आता है। तो अभी आप देख सकते हैं चीनी भी मेल्ट हो गई है अच्छे से और जो डेट्स था वो भी अच्छे से मेल्ट हो गया है। और अब हमारा ये oats बनकर तैयार हो गया है और अब हम इसे सर्व कर लेंगे और इसके ऊपर थोड़े से dryfruits और banana के स्लाइसेस डाल देंगे, जिससे ये और भी हेल्दी हो जाएगा। तो अभी हमारा ये हेल्दी oats बनकर तैयार है। आप इसे किसी भी समय एंजॉय कर सकते हैं। सो friends, आपको मेरी ये oats की recipe कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो रेसिपी को लाइक, शेयर और कमेंट करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।